सब्सक्राइब करके घंटी बजाओगे तभी तो अपडेट पाओगे तो प्रेस करो घंटी चंपा वज से कुछ किलोमीटर दूर है स्वाला गाउं और उससे थोड़ा और आगे है मौला गाउं 1950 की कहानी है आठ फॉजी अपनी बड़ी गाड़ी में यहां से गुजर रहे थे और उनकी गाड़ी खाई में गिर गई बोला जाता है उन्होंने काफी हेल्प मांगी मगर किसी ने हेल्प ने की बजाए उनका सारा समान लूट लिया राशन लूट लिया और उनके मरने के लिए छोड़ दिया और वो लोग मर गए तब से लेकर आज तब 8 सोलजर्स का भूत इस गाउं को हॉंट करता है शाम के टाइम के बाद गाउं वालों ने जहां पे उनकी गाड़ी गिरी थी और वो जहां मरे थे वहां पे उनके लिए मंदिर भी बनाया मगर कोई फरक नहीं पड़ा और आखेकार मौाला गाउं के सारे निवासी वहां अपना घर छोड़के मूब आउट हो गए उपर की तरफ सुवाला गाउं के अंदर यह स्टोरी तो इंटरनेट पे पढ़िये हैं इंटरनेट में आप डालो सुवाला गाउं और यह पूरी स्टोरी आएगी कि कैसे गाउं भूतिया है हॉंटिड है और बहुत फेमस है बड़ राइट नाओ हम जा रहे हैं उसी मौला गाउं में जहां सारे घर खंडर हो गए हैं और सारे विलिजर्ज मूव आउट हो गए हैं यह फाइंड आउट करने कि क्या सच्ची में वहां भूत है आओ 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 अराम से आओ जी आप लोग कहां रहते हो पहले यहां रहते थे हैं तो उपर क्यों चले गए और सीजन से आते हैं ना सीजन से आते हो कौन से सीजन में आते हो नीचे तो नीचे ही क्यों नहीं रहते हैं घर बरबाद हो जाता है मतलब अच्छा दोनों जगा खेती करते हो होतीं बारे कोके लेकिन यह जहां और खाजाते हैं और अच्छा और जह लेक के जाते हो गहसपूस जाते हैं आजिक क्या करते हैं कुछ नी ए अपे वागवास है खाली And finally we are at the place जहाँ पे घर है और जहाँ की ये बूत की स्टोरी है Dinesh जी आपका घर कौन सा है मेरा घर ही ये कामने मला तो ये जो इंटरनेट पे स्टोरी है इसमें कितनी सच्चाई है इसमें सच्चाई गया है तो जूट 165 साल और तब से लेकर आज तक कोई बात नी हुई कोई भूत परेद कुछ भी नहीं है कुछ नहीं हम तो यह हैं शोते हैं यहीं रहते हैं भूत और भगबान अपने मन में होता है जिसका मन डर जाएगा तो वहाँ भूत है जिसका मन नहीं तरेगा, वहाँ भूद नहीं है, हमारे गाउंवाले नित बुद्धी अन्बुद्धी थे, उनने भोल दिया, बारे बजे रात हम जोपरी में रहते हैं, हम नहीं देखता क्या, भूद तो दिखाई देता, हाँ है भूद नहीं है, वो तो हवा के वो उस्न हो होगी अभी, जी, मैं तो गिरते गिरते बची हो, हाँ, पचास प्या किलो आलू लगाए थे, यह भी सुवरूने आधा खा दे, आधा ही रहे, अब नादाने यह नहीं होने तक इतने खा दाएगी, जानवर, जंगी, जानवर है, यह इसकी कोई सुगिता होती है, तो हम यह पानी नहीं है, अभी जो आफ यह खेती कर रहे हो, वहां के लिए पानी नहीं हो ne और इन लोगों ने बोला है कि जहां पर उनका ट्रक गिरा था वहां पर मंदिर भी बनाया यहां पर तो इस ताइब बैक साइड में ना इसके तनकपूर पिठोड़ागर्ड हाइवे पर है यह माता का मंदिर कहानिया तो बहुत है यह मंदिर बना था एक चुल में क्या था य आप गवी नीचे यह जो मंदिर है उससे आपका ढ़ावा प्रावा प्रावा यह जो मंदिर है उससे आपका ढ़ावा कितना दूर है यह कंपी एक किलो मीटर है इस मंदिर का क्या है राज कोई पहले कोई आपिसर था यह गृफ के वो गिरे थे तो ऐसा खेटे कि हाँ देवी मा ने वचा लिया उनको यह गृफ की एक गाड़ी एक्सिडेंट होई थी हां जी उनका एक संदार जी नीचे यहां से गाड़ी यहां से निकलता है सम मानने वाले मानता है मतलब और आपने कभी ऐसा एक्सपीरियंस किया है जैसे यह लोग के कहानिया है यह भूत है यह वह है ना मुझे तो नहीं लगता है इतपागी लगता है मुझे तो तो बेसिकली कहानिया ही है पहाड़ों की कहानिया है कहां से श्रूव ही क्या पता मगर आज तक चली आ रही है एक एकसिडेंट और उस एक एकसिडेंट की कई तरीके की कहानिया